Hello friends, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Spelling Test से रिलेटेड practice सेट लिया है। इस practice सेट में 30 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिन में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा। तो इस मेंबरशिप सेक्शन में आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। और पीडीएफ फाइल के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। लिंक जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट में आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और लास्ट में जो क्वेश्चन मैं पूछता हूं उसका भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो चलिए इस practice सेट को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आप सभी लोग जो है मेरे साथ साथ लाइव चैट में भी आंसर देते रहिए, मैं सभी के कमेंट जो है रीड करना हूँ। तो चलिए इस practice सेट को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1, इसमें आपको करेक्ट Spelling बतानी है एक्विजिशन की। तो एक्विजिशन की करेक्ट Spelling क्या हो जाएगी, आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एक्विजिशन की जो करेक्ट Spelling होती है A C Q U I S I T I O N, ये होती है एक्विजिशन की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। एक्विजिशन की करेक्ट Spelling ऑप्शन सी में दिया है, जिसका मतलब होता है अधिग्रहण, मतलब कि लाभ या फिर कमाई। तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सी ऑप्शन में एक्विजिशन की करेक्ट Spelling लिखी हुई है, आप लोग देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 2, इसमें आपको अक्विटल की करेक्ट Spelling बतानी है। तो अक्विटल की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी, आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो अक्विटल की करेक्ट Spelling होती है A C Q U I double T A L, ये होती है अक्विटल की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। A C Q U I double T A L, acquittal means होता है दोष मुक्ति या फिर रिहाई। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसमें आपको अक्विटेड की करेक्ट Spelling बतानी है। तो अक्विटेड की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी, आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो अक्विटेड की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A C Q U I double T E D, ये होती है अक्विटेड की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अक्विटेड मीन्स होता है विमुक्त या फिर अपराध मुक्त, तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें आपको एक्रीमोनियस की करेक्ट Spelling बतानी है। तो यहाँ पे आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एक्रीमोनियस की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A C R I M O N I O U S, ये होती है एक्रीमोनियस की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। एक्रीमोनियस Spelling आप लोग चेक कर लीजिए, इसका मतलब होता है उग्र या फिर चिड़चिड़ापन, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें आपको एक्रीमनी की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एक्रीमनी की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एक्रीमनी की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A C R I M O N Y, ये होती है एक्रीमनी की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक्रीमनी मीन्स होता है कि रूखापन या फिर तीखापन या फिर चिड़चिड़ापन, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें आपको अक्रॉस की करेक्ट Spelling बतानी है। तो अक्रॉस की करेक्ट Spelling जो हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो अक्रॉस की करेक्ट Spelling हो जाएगी A C R O double S, A C R O double S, ये होती है अक्रॉस की करेक्ट Spelling. ये दिया है डी ऑप्शन में, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अक्रॉस मीन्स होता है कि आर पार या फिर सभी जगह, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें आपको एक्चुअली की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एक्चुअली की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एक्चुअली की जो करेक्ट Spelling होती है A C T U U A double L Y, ये होती है एक्चुअली की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक्चुअली मीन्स होता है कि वास्तव में, तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट, इसमें आपको एक्चुएशन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एक्चुएशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एक्चुएशन की जो करेक्ट Spelling होती है A C T U A T I O N, ये होती है एक्चुएशन की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक्चुएशन मीन्स होता है प्रवर्तन, तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक्चुएशन Spelling आप लोग देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें आपको एडेमेंट की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडेमेंट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडेमेंट की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D A M A N T, ये होती है एडेमेंट की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडेमेंट मीन्स होता है कठोर पदार्थ या फिर अटल, तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें आपको अडेप्टेशन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो अडेप्टेशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो अडेप्टेशन की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D A P T A T I O N, ये होती है अडेप्टेशन की करेक्ट Spelling. आप लोग यहाँ पे देख लीजिए A D A P T A T I O N, adaptation means होता है क्या? अनुकूलन या फिर मेल। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Spelling आप एक बार चेक कर लीजिए, अडेप्टेशन मीन्स होता है कि अनुकूलन या फिर मेल, तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें आपको एडिक्शन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडिक्शन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडिक्शन की करेक्ट Spelling हो जाएगी A double D I C T I O N, ये होती है एडिक्शन की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडिक्शन मीन्स होता है लत या फिर बुरी आदत, तो एडिक्शन की Spelling आप लोग देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें आपको एडिशन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडिशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडिशन की करेक्ट Spelling हो जाएगी A double D I T I O N, ये होती है एडिशन की करेक्ट Spelling. ये दिया है डी ऑप्शन यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। एडिशन मीन्स होता है जोड़ना या फिर वृद्धि, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें आपको एड्रेस की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एड्रेस की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एड्रेस की करेक्ट Spelling हो जाएगी A double D R E double S, ये होती है एड्रेस की करेक्ट Spelling. ये दिया है डी ऑप्शन में, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एड्रेस मीन्स होता है पता। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसमें आपको एडिक्वेट की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडिक्वेट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडिक्वेट की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D E Q U A T E, ये होती है एडिक्वेट की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडिक्वेट मीन्स होता है कि पर्याप्त या फिर उचित, तो यहाँ पे एडिक्वेट की Spelling आप लोग एक बार देख लीजिए, ये Spelling जो है काफ़ी एग्जाम्स में पूछी गई है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसमें आपको एडहियरेंट की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडहियरेंट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडहियरेंट की जो करेक्ट Spelling होती है A D H E R E N T, ये होती है एडहियरेंट की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है? तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अडियरेंट मीन्स होता है कि पक्षपाती। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। Spelling आप चेक कर लीजिए, ये भी क्वेश्चन जो है काफ़ी एग्जाम्स में पूछी गई है। Spelling आप लोग देख लीजिए, अडियरेंट की Spelling क्या होती है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 16, इसमें आपको एडजेसेंट की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडजेसेंट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे एडजेसेंट की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D J A C E N T, ये होती है एडजेसेंट की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडजेसेंट मीन्स होता है कि नज़दीक, तो यहाँ पे एडजेसेंट की Spelling आप लोग देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 17, इसमें आपको अजर्न की करेक्ट Spelling बतानी है। तो यहाँ पे अजर्न की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे अजर्न की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D J O U R N, ये होती है अजर्न की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अजर्न मीन्स होता है स्थगित। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 18, इसमें आपको अजर्नमेंट की करेक्ट Spelling बतानी है। तो यहाँ पे अजर्नमेंट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो अजर्नमेंट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D J O U R N M E N T, ये होती है अजर्नमेंट की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अजर्नमेंट की Spelling आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, इसका मतलब होता है कार्य स्थगन। तो यहाँ पे अजर्नमेंट की Spelling आप लोग चेक कर लीजिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 19, इसमें आपको एडमिनिस्ट्रेशन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमिनिस्ट्रेशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमिनिस्ट्रेशन की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M I N I S T R A S T R A T I O N, ये होती है एडमिनिस्ट्रेशन की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडमिनिस्ट्रेशन मीन्स होता है प्रशासन, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन में यहाँ पे करेक्ट Spelling दी है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 20, इसमें आपको एडमिनिस्ट्रेटर की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमिनिस्ट्रेटर की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमिनिस्ट्रेटर की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M I M I N I S T R A T O R, ये होती है एडमिनिस्ट्रेटर की करेक्ट Spelling. इसका मतलब होता है प्रशासक। ऑप्शन यहाँ पे इसका ए करेक्ट हो जाएगा। Spelling आप लोग चेक कर लीजिए, एडमिनिस्ट्रेटर की करेक्ट Spelling एक ऑप्शन ए में दिया है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 21। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। क्वेश्चन नंबर 21 में आपको एडमायरेबल की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमायरेबल की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमायरेबल की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M I R A B L E, ये होती है एडमायरेबल की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है एडमायरेबल, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडमायरेबल मीन्स होता है प्रशंसनीय, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 22, इसमें आपको एडमिरेशन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमिरेशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमिरेशन की करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M I R A T I O N. Admiration means क्या होता है, तो एडमिरेशन मीन्स होता है प्रशंसा। तो ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडमिरेशन की करेक्ट Spelling ऑप्शन डी में दी है, जिसका अर्थ होता है प्रशंसा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 23, इसमें आपको एडमिसिबल की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमिसिबल की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमिसिबल की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M I double S I B L E, ये होती है एडमिसिबल की करेक्ट Spelling. ये दिया है ऑप्शन सी में, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। एडमिसिबल मीन्स होता है स्वीकार्य, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 24, इसमें आपको एडमिशन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमिशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमिशन की जो करेक्ट Spelling होती है A D M I double S I O N, ये होती है एडमिशन की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडमिशन की Spelling आप लोग देख लीजिए, जिसका अर्थ होता है प्रवेश, तो ऑप्शन यहाँ पे इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 25, इसमें आपको एडमिटेंस की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमिटेंस की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमिटेंस की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M I double T A N C E, ये होती है एडमिटेंस की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडमिटेंस मीन्स होता है कि प्रवेश या फिर प्रवेश आ गया, ऑप्शन यहाँ पे इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 26, फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 26, इसमें आपको एडमिटेड की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमिटेड की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमिटेड की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M I double T E D, ये होती है एडमिटेड की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडमिटेड मीन्स होता है स्वीकार किया। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 27, इसमें आपको एडमोनिश की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमोनिश की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमोनिश की जो करेक्ट Spelling होती है A D M O N I S H, ये होती है एडमोनिश की करेक्ट Spelling. इसका ऑप्शन यहाँ पे इसका बी करेक्ट हो जाएगा। एडमोनिश मीन्स होता है धिक्कारना। ऑप्शन यहाँ पे बी में करेक्ट Spelling दी है एडमोनिश की, आप लोग देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 28, इसमें आपको एडमोनिशन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडमोनिशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडमोनिशन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D M O N I T I O N, ये होती है एडमोनिशन की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडमोनिशन की Spelling आप लोग चेक कर लीजिए, ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, मतलब होता है चेतावनी। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 29, इसमें आपको एडोलेसेंस की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडोलेसेंस की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडोलेसेंस की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D O L E S C E N C E, ये होती है एडोलेसेंस की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। एडोलेसेंस मीन्स होता है किशोरावस्था, ऑप्शन यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 30, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। इसमें आपको एडोलेसेंट की करेक्ट Spelling बतानी है। तो एडोलेसेंट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एडोलेसेंट की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी A D O L E S C E N T, ये होती है एडोलेसेंट की करेक्ट Spelling. ये किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एडोलेसेंट मीन्स होता है किशोर, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 31, इसमें आपको अडोन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो अडोन की जो करेक्ट Spelling हो जाएगी इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है कि क्वेश्चन नंबर 31 में आपको अडोन की करेक्ट Spelling बतानी है। तो अडोन मीन्स होता क्या है और अडोन की जो करेक्ट Spelling है ये किस ऑप्शन में दिया है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। Thank you friends, आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।